एक नई कहानी पे आपका स्वागत है। भेड़िए और भेड़ों की कहानी। एक भूखे भेड़िए ने भेड़ों और उनकी नींद की रखवाली करने के लिए बैठे कुत्ते पर उसने नज़र डाली और वो घुर्राया। घुर्राया मतलब वो अपना आवाज़ चिल्लाया जैसे भेड़िया चिल्लाता है। आज मैं उन्हें अपना बना लूँगा, मतलब मैं आज उनका खाऊँगा और अपना रास्ता पाने के लिए एक योजना बनाई उसने, मतलब एक प्लान बनाया कि वो अपना कैसे वो मुकाम में पहुँच सके। भेड़ की तरह उसने कपड़े पहने, एक दोस्ताना चेहरे के साथ उसने सूक्ष्म अनुग्रह के साथ झुंड को मूर्खता बनाया। तो भेड़ों ने उस पर भरोसा किया, इस बात से अनजान कि वो एक जिखम भरे मामले में खड़े थे। उस आकर्षण से सावधान रहिए जो आपके दुष्ट को अंधा कर देता है। ये तब नुकसान पहुँचा सकता है जब ये सच लगता है। सो, दोस्तों, ये एक छोटी सी कहानी है। एक छोटी सी कहानी से एक ये तात्पर्य मिलता है कि किसी के अंधे चेहरा से किसी को बिलीव नहीं करिए। आप सोच समझ के दोस्ती निभाइए तो किसी का रूप भी बदल सकता है। सो किसी के ऊपर इतना विश्वास मत करिए। तो कहानी का मूल्य।